Hi guys welcome to Monty so आज की वीडियो है जिस जिसको ये सीखना है कि Pre light कैसे करते हैं बाल को, बालों में कलर कैसे, अगर कोई कलर है तो उसको हटाते कैसे हैं, डिपॉजिट कैसे करते हैं, कौन सा वॉल्यूम यूज़ होता है, क्या प्रोडक्ट यूज़ होता है, सब कुछ इस वीडियो में मिलेगी। आज की जो वीडियो है वो प्री लाइटनिंग के बारे में है कि बालों को प्री लाइटनिंग कैसे की जाती है, बालों की bleach कैसे किया जाता है, बालों को कितना वॉल्यूम हम रूट्स पे लगा सकते हैं, कितना हम एंड्स पे लगा सकते हैं, क्या बाल ड्राई होगा या नहीं नहीं होगा, <clears throat> सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। सो देखते रहिए। तो ये हम प्रोसेस कर रहे हैं प्री लाइटनिंग का। जो एक्सपर्ट है हमारे सर, उन्होंने विथ थर्टी वॉल्यूम मिक्स किया है। और ये देखिए आप थर्टी वॉल्यूम वैसे आप रूट्स पे नहीं लगा सकते हो, तो जैसे कि आप देख सकते हैं रूट से एक इंच तक छोड़ा जा रहा है हेयर को। ही इज़ प्रोफेशनल, तो ये यूज़ इनको पता है कि कैसे यूज़ करना है, तो ये इस वजह से ही थर्टी वॉल्यूम के साथ ये रिस्क ले रहे हैं क्योंकि वो अपने काम में बहुत ज़्यादा माहिर है। आप ये चीज़ ना करें अगर आप बिगनर हैं तो, क्योंकि अगर आप ये चीज़ करेंगे तो बाल जल सकता है बिल्कुल रूट से और डैमेज हो सकता है हेयर। सो प्री लाइटनिंग हम क्यों करते हैं? मेनली हम प्री लाइटनिंग हाईलाइट्स में ज़्यादा करते हैं, <clears throat> लेकिन बहुत सारे क्लाइंट्स आते हैं हमारे पास जिन्होंने बहुत सारे कलर लगाए हुए होते हैं, जैसे इनोवा हो गया, नोवा हो गया, लॉरियल का, गोदरेज हो गया, डाई हो गई। इस वजह से ना जो वो कलर चाहते हैं, जो उनकी नीड होती है, वो उन्हें नहीं मिल पाता है। इसलिए हम उनको प्री लाइटनिंग सजेशन देते हैं करने का हेयर को कि आप अपना जो पहले का जितना भी कलर है आप उसे पहले रिमूव करवाइए, उसका प्रोसेस होता है प्री लाइटनिंग। उसके बाद ही आपके हेयर पे जो आप चाहते हो कलर वो आ पाता है। तो अगर आपका क्लाइंट भी वो कलर मांग रहा है जो आपको लग रहा है कि अब भी नहीं होगा, पर आप प्री लाइटनिंग करके दे सकते हैं, तो आप प्री लाइटनिंग की टेक्निक को जानिए कि कैसा करते हैं। जैसा कि आप देख ही सकते हैं सर को कि वो बिल्कुल एक सेक्शन पूरा।
कंप्लीट कर ही दिया उन्होंने। तो
आप देख सकते हैं, आप फॉइल ज़रूर यूज़ कीजिए जब आप बिल्कुल रूट्स के पास जब आप प्री लाइटनिंग कर रहे हो तो आप फॉइल्स यूज़ कीजिए ताकि जो blonder है वो स्किन पे, स्कैल्प पे ना लगे, क्योंकि अगर blonder स्कैल्प पे लगेगा तो वो हार्म कर सकता है स्कैल्प को, एलर्जी हो सकती है, बर्न हो सकता है वहाँ पे। तो ट्राई कीजिए कि आप फॉइल पेपर, जैसे कि आप देख सकते हैं बिल्कुल रूट से फॉइल पेपर लगाइए अच्छे से। और ये जो चीज़ कर रहे हैं वो अगर आप प्रोफेशनल है, ठीक है, अगर आप पहले इसकी प्रैक्टिस कर चुके हैं उसके बाद ही कीजिए, क्योंकि ये बहुत रिस्की होता है। क्योंकि अगर थोड़ा सा भी blonder स्कैल्प पे लग जाता है तो बर्न हो जाता है और फिर क्लाइंट तो छोड़ो, आप पे केस भी हो सकता है, क्योंकि अगर कोई क्लाइंट पढ़ा लिखा आ जाएगा तो आपकी लग जाएगी, सीधी भाषा में कहे तो। तो थोड़ा सा ध्यान रखिए, ठीक है। जिन लोगों ने मेहंदी वगैरह करी होती है उनके लिए Pre लाइटनिंग बिल्कुल सही ऑप्शन है। अगर उनको जो कलर चाहिए और वो नहीं आ पा रहा है, पहले Pre light करवाओ अपने हेयर को अच्छे से और उसके बाद कलर जो चाहिए वो आ जाएगा। जो चाहिए इन द सेंस कि जितना Pre light होगा। अगर मेहंदी वाला बाल है तो ऑलमोस्ट कॉपर शेड ही, कॉपर हो गया, रेड हो गया, ब्राउनिश टोन ही ज़्यादा जाएगी। तो पूरा अच्छे से लगाने के बाद में आप पंद्रह मिनट वेट कीजिए तो आपको कुछ ऐसा रिजल्ट दिखेगा। आप देख सकते हैं बाल बिल्कुल ब्लैक था, दस पंद्रह मिनट बाद में वो थोड़ा सा ब्राउन शेड में चला गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और कभी भी अगर प्रोडक्ट blonder लगा हुआ है बाल पे तो आप आँखों का धोखा जिसको बोलते हैं जब हम कलर करते हैं, अपनी आँखों पे विश्वास मत कीजिएगा, क्योंकि अगर ये बाल आपको छः नंबर का दिख रहा है तो ये पाँच नंबर तक ही लाइट हुआ होगा, क्योंकि एक लेवल कम ही होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं हाफ एन आवर बाद में ये अप्रॉक्स छः तक पहुंच चुका है। कुछ लोगों को सात लग रहा होगा पर ये छः पे ही है। अभी इस पे बस प्रोडक्ट लगा हुआ है जो blonder है, इसलिए थोड़ा सा ये वाइट और ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर रहा है, इस वजह से ये अभी छः नंबर का बाल है। और आप इस पे आराम से ब्राउन शेड्स, रेड शेड सारे आप इस पे दे सकते हैं। अब हम करते हैं क्लाइंट का wash. After thirty minutes client का वॉश हम स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि क्लाइंट को ना ब्राउन शेड चाहिए था, तो उस अकॉर्डिंगली अगर आप छः या सात नंबर तक Pre light कर लोगे तो आराम से ब्राउन शेड आ जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, पहले आप अच्छे से मतलब blonder रूट्स पे बिल्कुल ना नहीं लगना चाहिए। क्लाइंट से पूछिए कि मैम आप कंफर्टेबल हो या ना हो ना हो, क्योंकि ये एक लंबा प्रोसेस होता है। इसके अंदर आप अपने क्लाइंट से बात करते रहिए, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप हेयर चेक कीजिए कि कहाँ तक आप वॉश कीजिए। आप देखिए, आप खुद छः नंबर का बाल है, क्योंकि वो थोड़ा वाइट इसलिए होता है क्योंकि पिगमेंट्स होते हैं blonder के, इस वजह से। सो धीरे से अच्छे से वॉश कीजिए। पहले आप जो blonder है, प्रोडक्ट है, उसको निकाल लीजिए अच्छे से, अच्छे से वॉश कर वॉश कर लीजिए आप। नॉर्मल वॉश करने के बाद में अब आप इसके बाद में ब्लू शैम्पू जो होता है अपना, ब्लू शैम्पू जो पिगमेंट है गोल्डन, उसको हटाएगा और बहुत अच्छा कलर आता है इसके बाद। अगर आप ब्लू शैम्पू यूज़ करके करते हैं तो आप इसमें, इस वीडियो में आप ये भी देख सकते हैं कि हम ब्लू शैम्पू कैसे अप्लाई करें हमारे क्लाइंट के हेयर पे। जैसे कि आप देख सकते हैं बिल्कुल लाइक दोनों चार पार्टीशन, तीन पार्टीशन कर लो, फ्रंट में side by side and then back बिल्कुल नेप एरिया पे लगाइए। फिर जो है उसको टेल में अच्छे से उसको लगा दीजिए। अच्छे से मल्सीफाई कीजिए शैम्पू को, बढ़िया से जो प्रोडक्ट लगाया आपने blonder उसको निकालिए, क्योंकि अगर blonder अच्छे से नहीं निकलेगा तो कलर में पैचेस आएंगे, क्योंकि वो पिगमेंटेड जो पिगमेंट है blonde blonder के वो उसके अंदर रह जाएंगे। तो प्लीज़ अच्छे से वॉश कीजिए अपने क्लाइंट के हेयर को। जो लोग बोलते हैं ना कि वो जो फेमस कलर आर्टिस्ट है उनके कलर इतने अच्छे क्यों होते हैं, वो इसी वजह से होते हैं क्योंकि वो छोटी से छोटी चीज़ का ध्यान रखते हैं। अगर जो चीज़ आप ब्लू शैम्पू से, जो वॉश ब्लू शैम्पू से होगा वो उसी से होगा। अगर आप नॉर्मल से ट्राई करेंगे तो जो रिज़ल्ट आपको चाहिए फिर वो नहीं मिलेगा। तो आप हर एक छोटी से छोटी चीज़ का ध्यान रखिए जब भी आप क्लाइंट अटेंड करें, चाहे वो आपकी कंसल्ट हो, चाहे वो क्लाइंट से बातचीत हो, चाहे हेयर कट हो, चाहे जो उसको चाहिए वो हो। जब तक क्लाइंट आप आपके पास है तब तक उसे आप पैम्पर कीजिए, अच्छे से अच्छे से पैम्पर कीजिए, क्योंकि <clears throat> वही आपको पैसा देके जाएगा, उसी से आपकी अर्निंग हो रही है। जो एक्स्ट्रा वाटर है उसको अच्छे से निचोड़ दीजिए, क्योंकि क्लीनलीनेस के साथ काम करेंगे थोड़ा सा, क्योंकि अगर फ्लोर पे गिरेगा तो फ्लोर गंदा होगा। उससे बढ़िया है कि आप उधर ही शैम्पू चेयर पे ही अच्छे से पानी को निकाल दें। उसके बाद में अच्छे से टॉवल रैप कीजिए, थोड़ा सा स्लोली स्लोली मसाज दो अपने क्लाइंट को, क्योंकि इतना टाइम हो गया है उनको बैठे हुए, तो <clears throat> pen होता है, थोड़ा सा नेक पेन होता है जब हम शैम्पू चेयर पे जाते हैं, तो थोड़ा सा मसाज दीजिए उनको बढ़िया से, अच्छे से टॉवल वापस लगाइए। और इतने बड़े प्रोसेस में प्लीज़ हो सके तो टॉवल ज़रूर चेंज कर लीजिएगा, क्योंकि एक टॉवल वेट हो जाता है जब हम वॉश करते हैं, क्योंकि दो तीन बार वॉश करना होता है। सो उसके बाद अच्छे से ड्राई कीजिए। आफ्टर पहले आप हीट प्रोटेक्टर मैंने इसमें लगा दिया है पहले ही, पर दिखाया नहीं है, तो हीट प्रोटेक्टर ज़रूर यूज़ कीजिए, क्योंकि ड्रायर से जितनी भी हीट लगेगी हीट प्रोटेक्टर उसको कवर कर लेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं चार नंबर का बाल था और अब ये छः साढ़े छः नंबर का हो गया है, जैसा कि आप देख ही सकते हैं। और देख सकते हैं जो ब्लैक है मैं दिखा रहा हूँ आपको, वो रूट्स हमने एक इंच छोड़ा है, क्योंकि हमने थर्टी वॉल्यूम के साथ किया था, इस वजह से हमने फिर एक इंच छोड़ा है। जैसे कि आप देख सकते हैं ना क्लाइंट का हेयर ड्राई हुआ है इतना, क्योंकि Pre लाइटिंग के बाद सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि क्लाइंट का हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है। उससे बचने के लिए आप ओलाप्लेक्स यूज़ कर सकते हो, नहीं तो क्लाइंट को केराटिन सजेस्ट कर सकते हो। इस वीडियो में आपने देखा है कि Pre लाइटनिंग कैसे हुई है। आप देख सकते हैं चार नंबर का बाल था, अब वो छः साढ़े छः नंबर का हो गया है। Thank you for watching. और भी अच्छी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।